हालो फ्रेंड्स माइनेम इजिस्पाक एद्स और मैं इस टाइम अभी सौधी एरेविया में हूँ, मैं स्टाफ नर्स हूँ सौधी एरेविया में, तो मैं आपको सौधी एरेविया के बारे में कुछ फैक्ट बाते बताना चाहता हूँ वैसे तो सौधी एरेविया एक बहुत अच्छी कंट्री है मुस्लिम कंट्री है और यहां लोग ज़्यादा तर इंडिया, पाकिस्तान, बंगला देश और केनिया, एजिप्ट ज़्यादा तर इधर कई लोग सबसे ज़्यादा आते हैं यहां खाम करने के लिए सौधी अरब में काम करने का सेड्यूल सब का अलग अलग है जिसने जैसा कॉंट्रेक्ट कर लिया उसको उस हिसाब का काम यहां मिलता है बाकी यहां रहना, खाना, पीना सब बहुत बढ़िया है, अच्छा है आप यदि चाहो तो यहाँ आप 200 सौधी रियाल में आप आसानी से वन मन्त का खाना पिना खा सकते हैं यदि हम उसे अपने इंडिया के हिसाब से यदि देखेंगे तो 200 सौधी रियाल मेंस 4000 तो यहां सब कुछ ठीक है और सौधी कोमेंट अभी जो हम लोगों को इतनी ओफर दे रही है और यहां काम करने का जो मौका मिल रहा है आने वाले टाइम में साइद यह मौका न मिले तो हरी अप जितना जल्दी हो सके आपको यदि सौधी अरेविया में जो आप करने का मौका मिल रहा है तो आप उसे जल्द से जल्द एक्सेप्ट करें और जल्दी आ जाए क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि 2030 के बाद से आज नभीयों के लिए शौधी अरब में काम बहुत कम हो जाएगा अभी तो जब तक चल रहा चल रहा नहीं तो बाद में मुस्किल है तो अभी जिसको यदि मौका मिल रहा तो वो शौधी अरेविया आए और यहां अच्छे पैसे कमाए अभी शौधी अरेविया में अभी एक S.R. का रेट जो है अभी 19 रुपे 20 रुपे के आसपास चल रहा तो गिरी हालत में यदि माल ये की कोई किसी भी काम में आता है तो कोई एक यदि मजदूर के रुप में भी यदि आता है तो गिरी हालत में 20-25 जार रुपए उसे आसानी से मिल जाते हैं जो हमारे इंडिया में एक अनपड मजदूरों को इतना पैसा मिलना आशंभाव है और यदि आप हाई प्रोफेशनल में हो तो आप की तो फिर क्या बात है आप तो फिर बिल्कुल मज़े के पैसे ले सकते हो इंडिया के प्रोफिमेट्री एक लाग रुपए डेड़े लाग रुपए यहां तक की दो लाग चार लाग पांच लाग तक भी आसानी से परमेहने कमा सकते हो तो अब भी यदि जिसको मौका मिल रहा हो तो वो जल्द से जल्द कोसिस करें और आ जाई कर ओके गाईस बाए हमारे यूट्यूब चैनल को इस्पाक अहमत धमाका को लाइक शेयर अप एंड सेब्सक्राइब करें ताकि मैं आपको सौदी आरब के बारे में और भी फैक्ट बाते आपके साथ सेयर कर सको थैंक यू